मेश राशी वैवाहिक जीवन में सुधार होगा, कारोबार में लाब होगा, छोटी यात्रा के योग हैं, शुबरंग आस्मानी और भाग्य होगा, सत्तर प्रतिश्य व्रिश राशी स्वास्थ में सुधार होगा, धन लाब के योग बन रहे हैं, परिवार में खुशहाली आएगी, शुबरंग नीला और भाग्य होगा, अस्सी प्रतिश्य मिथुन राशी करियर में सफलता मिलेगी, संतान के उन्नती होगी, आर्थिक लाब होगा, शुबरंग हरा और भाग्य होगा, नब्बे प्रतिश्य कर्क राशी व्यर्थ का तनाव रह सकता है, परिवार में विवादों से बचाव करें, शिव जी को जल अर्पित करें, शुबरंग ग्रे और भाग्य होगा, साथ प्रतिश्य सिंग राशी संतान की उन्नती होगी, परिवार में खुशहाली आएगी, रुका हुआ धन प्राप्त होगा, शुबरंग नारंगी और भाग्य होगा, सत्तर प्रतिश्य कर्ण्याराशी, करियर की स्थिती में सुधार होगा, धन लाब के योग बन रहे हैं, मानसिक चुन्ताएं समाप्त होगी, शुबरंग सफेद और भाग्य होगा, अस्सी प्रतिश्य तुला राशी, मानसम्मान की प्राप्ति होगी, जीवन साथी का सहयोग मिलेगा, धन का लाब होगा, शुबरंग हलका पीला और भाग्य होगा, 75 प्रतिश्य ब्रिश्चिक राशी, स्वास्त का ध्यान रखे, ऑफिस में विवादों से बचे, वाणी पर नियंत्रण बनाए रखे, शुबरंग गुलाबी और भाग्य होगा, 60 प्रतिश्य धनू राशी, विवाद तै हो सकता है, करियर में कुछ बदलाव होगा, संतान की समस्या हल होगी, शुबरंग फिरोजी और भाग्य होगा, 70 प्रतिश्य मकर राशी, खान पान का ख्याल रखे, काफी व्यस्तता रहेगी, कर्ज की स्थिती में सुधार होगा, शुबरंग सफेद और भाग्य होगा, 65 प्रतिश्य कुम्ब राशी, धन की स्थिती अच्छी रहेगी, करियर में सफलता मिलेगी, परिवार में प्रसन्नता आएगी, शुबरंग नीला और भाग्य होगा, 75 प्रतिश्य मीन राशी मानसिक तनाव हो सकता है, प्रेम और रिष्टों का ध्यान दखे, शुबरंग धानी और भाग्य होगा, 60 प्रतिश्य तो आज हमने बात की कि पती या पतनी के जीवन में अगर कोई दूसरा व्यक्ति आ जाए या दोनों के बीच में कोई तीसरा व्यक्ति आ जाए तो इस समस्या से छुटकारा कैसे पाया जाए